चिकित्सक अशोक गुरु के पत्नी के साथ मारपीट मामले में दो लोगों की हुई गिरफ्तारी, बाकी अन्य आरोपी के लिए छापेमारी तेज। न्यूज़ नाइन टाइम्स नरकटियागंज से रंजीत गुप्ता की रिपोर्ट। मामला नरकटियागंज नगर के नंदपुर ढाला अवस्थित एक निजी क्लीनिक में चिकित्सक दंपति के साथ मारपीट मामले में शिकारपुर पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपितों में नंदपुर के राजकुमार साह और सरफुलन देवान शामिल है। मामले में चिकित्सक अशोक गुरु की पत्नी पुष्पा देवी ने शिकारपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। प्राथमिकी में बताया है कि उसका क्लीनिक नंदपुर ढाला में है। वहां नर्सिंग स्टाफ के रूप में सुनीता देवी कार्य कर रही थी। मरीजों की शिकायत पर उसके रुपए का हिसाब कर काम पर आने से मना कर दिया। बीते 6 दिसंबर को वह उसके घर पर आकर उसे जाति सूचक गाली देते हुए मारपीट करने लगी। विरोध करने पर आदित्य वर्मा उर्फ ओंकार, पूनम कुमारी, सिराज अहमद, सैफून देवान, राजकुमार शाह, संदीप कुमार, मिश्री सहनी सभी नंदपुर ने उसे जमीन पर पटक दिया और जान मारने की नीयत से वार किया। आरोपितों ने घर में घुसकर पर्स में रखा डेढ़ लाख रुपया, कान का झुमका और मंगलसूत्र निकाल लिया। थाना अध्यक्ष रामाश्रय यादव ने बताया कि मामले में राजकुमार शाह और सरफुलन देवान को गिरफ्तार कर लिया गया है। अन्य लोगों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। न्यूज़ नाइन टाइम्स।